नमस्कार, स्वागत है आपका dtv bharat में और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। बिहार में एमएलसी चुनाव को लेकर सरगर्मियां तेज हो गई है, सियासत तेज हो गई और साथ साथ कह सकते हैं कि सभी राजनीतिक दल जो है वो लग चुके हैं अपनी पार्टी को मजबूत करने में। ऐसे में राजद ने भी पूरी तैयारी कर ली है कि एमएलसी चुनाव में क्या-क्या करना है और कह सकते हैं कि एक चाल चली है। क्या है पूरी खबर, हम आपको विस्तार में बताते हैं। दरअसल बिहार में विधान परिषद चुनाव के लिए सरगर्मियां बढ़ती जा रही है। स्थानीय निकाय कोटे से यहां 24 पद के लिए चुनाव होने हैं। राजद ने केवल अपने सहयोगी कांग्रेस को उसकी हद बताने में जुटा है, वरना सत्ताधारी दल को भी मुकाबला जो है वो देने की तैयारियां कर रहा है। मतलब कि कांग्रेस को तो हराने की कोशिश कर ही रहा है, मुकाबला देने की कोशिश कर ही रहा है, साथ साथ एनडीए जो है उसको भी मुकाबला देने की तैयारी कर रहा है। बता दें मुजफ्फरपुर सीट को लेकर तो कम से कम यही कहा जा सकता है, यहाँ से दशकों से प्रतिनिधित्व कर रहे निवर्तमान पार्षद को कड़ी टक्कर देने के लिए लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव की पार्टी ने शंभू सिंह को अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया है। आपको बता दें, परिसदन रोड स्थित एक होटल के सभागार में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में शंभू सिंह ने बीते दिनों अपनी उम्मीदवारी की घोषणा की। उन्होंने कहा कि वे चुनाव में धन बल का मुकाबला जन बल से करेंगे। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। स्थानीय निकायों के जनप्रतिनिधियों की आवाज बनेंगे। सालों से एक परिवार के एकाधिकार को समाप्त किया जाएगा। राजद कार्यकर्ता अभी से उनकी जीत के अभियान में लग गए हैं। नगर निकाय एवं पंचायत प्रतिनिधियों को धन बल को पराजित करने के लिए समर्थन मांगा जाएगा। बता दें, मौके पर उपस्थित जिला राजद अध्यक्ष रमेश गुप्ता ने कहा कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के निर्देश पर पार्टी के सभी विधायक, पूर्व विधायक, पूर्व विधान पार्षद एवं प्रखंड अध्यक्ष शंभू सिंह की जीत को सुनिश्चित करने के लिए लाएंगे। पार्टी समर्थित जिला पार्षद, मुखिया, पंचायती समिति सदस्य, वार्ड सदस्य भी उनकी जीत के लिए अभी से लग जाएंगे। स्थानीय निकाय से विधान परिषद उम्मीदवार की जीत से एक परिवार का वर्चस्व समाप्त होगा। संवाददाता सम्मेलन के दौरान पूर्व मंत्री रमई राम, विधायक राजीव कुमार उर्फ मुन्ना यादव सहित और भी कई विधायक थे। तो अब आपको बता दें कि एक तरीके से ये चाल चल दी गई है। आपको एक और चीज़ बता दें, शंभू सिंह के मुकाबले में आ जाने के बाद माना जा रहा है कि इस बार बराबरी का मुकाबला होगा। दोनों ओर से कड़ी टक्कर रहेगी। राजनीति में दिलचस्पी रखने वालों को एक बेहद ही रोमांचक मुकाबला देखने को मिलेगा। तो तैयारियां राजद ने कर ली है, क्योंकि बातें चल रही थी कि क्या राजद अपने गठबंधन दल कांग्रेस के साथ लड़ेगी, क्योंकि जब बिहार में उपचुनाव हो रहा था तारापुर और कुशेश्वर स्थान में, तब भी कांग्रेस और राजद के बीच एक टक्कर देखने को मिली थी। कांग्रेस ने कहा था कि वो उनकी परंपरागत सीट है तो वहां से अपने प्रत्याशी को हटाने होंगे राजद को, लेकिन राजद इसके लिए तैयार नहीं था, जिसके बाद से कांग्रेस और राजद के बीच जो विवाद है वो बढ़ता चला गया, देखने को मिला। और साथ साथ जो राजद के प्रदेश अध्यक्ष हैं, हम कह सकते हैं जगदानंद सिंह, उन्होंने भी एक बात कही। उन्होंने कांग्रेस को लेकर काफ़ी सारी बातें कह दी थी, कह दी थी कि गठबंधन एक तरीके से टूट ही गया है। और फिर एमएलसी चुनाव को लेकर भी कई सारे सवाल उठ रहे थे कि क्या राजद कांग्रेस के साथ लड़ेगी, और यहाँ पर राजद ने शंभू सिंह को शामिल करके एक बड़ी चाल चली है, हम कह सकते हैं। अब देखना होगा कि एमएलसी चुनाव में और क्या कुछ देखने को मिलता है, क्या कुछ दिलचस्प होता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। इसी के साथ देखते रहे dtv bharat. धन्यवाद।